इजरायली सेना इस समय दो फ्रंट पर जंग लड़ रही है। हमास से युद्ध के बीच उसे हिजबुल्लाह के हमलों का भी सामना करना पड़ रहा है। उत्तरी इजरायल में हिजबुल्लाह अपने हमलों से कहर बरपा रहा है। हिजबुल्लाह के रॉकेट, ड्रोन और मिसाइल हमलों से इजरायली सेना बलों को संभालने का मौका भी नहीं मिल रहा। कई रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इजरायल और हिजबुल्लाह के बीच कभी भी जंग छिड़ सकती है। लेकिन इन सब अटकलों और दावों के बावजूद भी हिजबुल्लाह के हमलों में कोई कमी नहीं आई है और हिजबुल्लाह लगातार हमला कर IDF की नाक में दम कर रहा है। अब हिजबुल्लाह ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें लेबनान फिलिस्तीन सीमा पर मौजूद इजरायली Khirbat Ma'ar military base पर बड़ा हमला किया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि एक ड्रोन दूर से उड़ान भरता हुआ आता है और सैन्य बेस से टकरा कर फट जाता है। इसके साथ ही हिजबुल्लाह ने दो और सैन्य बेस पर किए गए अपने ऑपरेशन के फुटेज जारी किए हैं, जिसमें बयात ब्लीडा मिलिट्री साइट पर किया गया हमला है। वहीं मेरोन बेस पर हवाई सर्वे और कुछ ऑपरेशन से जुड़ी इमारतों पर हमले का वीडियो भी रिलीज किया है। हिजबुल्लाह ने इन सभी सैन्य चौकियों पर हमला किया है। हिजबुल्लाह ने बताया कि यह ऑपरेशन फिलिस्तीन के लोगों और उनकी बहादुरी के समर्थन में किया गया था। साथ ही लेबनानी शहर ज्वाया में इजरायली सेना द्वारा किए गए हमले और हत्या का जवाब भी था। हिजबुल्लाह के इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक लॉन्चर में कई रॉकेट भरकर उसने एक के बाद एक फायर किया जा रहा है। इतना ही नहीं, हिजबुल्लाह ने पश्चिमी ब्रिगेड की तोपखाना बटालियन के मुख्यालय पर भी हमला किया है। अपने इस तीसरे ऑपरेशन का वीडियो भी हिजबुल्लाह ने जारी किया है, जिसमें इसके कमांड सेंटर और खिरबत मार मिलिट्री बेस में अधिकारियों और सैनिकों को निशाना बनाया गया। हिजबुल्लाह लड़ाकों ने हमलावर ड्रोनों का एक दस्ता लॉन्च किया, जिसने बेस के कुछ हिस्सों को नष्ट कर दिया और वहां आग लग गई। साथ ही कई सैनिक घायल।
इजरायली सैनिकों द्वारा उपयोग किया जाने वाला एक कंटेनर रूम को भी हिजबुल्लाह ने निशाना बनाया। इस हमले के लिए पहले उसने टोही ड्रोन की मदद से इलाके की निगरानी की और लक्ष्य का पता लगने के बाद में ड्रोन से निशाना बनाया। ये पहली बार नहीं है जब हिजबुल्लाह ने ऐसा हमला किया हो। हाल ही में हिजबुल्लाह ने एक वीडियो जारी किया जिसमें किरियत शमोना, कफार सोल्ट और मार्गेलियट सेटलमेंट्स पर बड़ा हमला करने का दावा किया गया था। इसके साथ ही इजरायली हमले में मारे गए अपने सीनियर कमांडर तालेब अब्दुल्ला की मौत से बौखलाए हिजबुल्लाह ने इजरायल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया। इस हमले में इजरायल ने गोलान हाइट सहित 15 इजरायली ठिकानों को निशाना बनाया है। इसके लिए करीब 150 रॉकेट और 30 विस्फोटक ड्रोन का इस्तेमाल किया गया और इस हमले में कम से कम 2 लोग घायल हो गए। हिजबुल्लाह के रॉकेट और ड्रोन ने इजरायली सेना के 9 ठिकानों को निशाना बनाया। इससे पहले भी हिजबुल्लाह ने इजरायल पर करीब 200 से ज्यादा रॉकेट दागे थे।